नमस्कार दोस्तों, मैं कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से होंगे और आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। Time And Work, समय और कार्य, ध्यान दीजिएगा, धीरे धीरे हम आगे बढ़ते रह रहे हैं, ठीक है। हाँ, तो आज basic कॉन्सेप्ट भी क्लियर कर देंगे और तरीका भी हम आप लोगों को बताएंगे कैसे सॉल्व करना है प्रश्नों को, ठीक है। हाँ, सभी स्टूडेंट जुड़ गए, अच्छी बात है। चलिए कॉपी पेन लेके बैठिएगा, नोट भी करना है। बहुत अच्छे, चलिए, हाँ वेरी गुड। चलिए सभी स्टूडेंट जुड़ गए हैं, अच्छी बात है। चलिए आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। वॉइस क्लियर है, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। चलिए क्वेश्चन के तरफ चलेंगे, क्वेश्चन के तरफ चलेंगे, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट पहले देखेंगे, कॉन्सेप्ट हम क्लियर करते रहेंगे क्वेश्चन के साथ, धीरे धीरे छोटे छोटे क्वेश्चन के साथ हम कॉन्सेप्ट भी क्लियर करते रहेंगे, आपकी 100% कॉन्सेप्ट क्लियर होगी। चलिए क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे और प्रश्नों को ध्यान से देखना है, कैसे प्रश्न सॉल्व होता है, कई तरीके होते हैं प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो अच्छे से देखिए, जो पहला क्वेश्चन है ध्यान दीजिएगा, और ये Time And Work का दोस्तों क्लास वन है, ध्यान दीजिएगा, ये Time And Work का यानी समय और कार्य का क्लास वन है, ठीक है। इसमें आगे और भी क्लास चलेंगी, तो अच्छे से देखते हुए चलिए। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, पहला क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा। पहला क्वेश्चन कह रहा है व्यक्ति ए तथा बी अलग अलग किसी कार्य को 20 तथा 30 दिनों में पूरा कर सकते हैं, दोनों मिलकर उसी कार्य को कितने दिनों में समाप्त करेंगे। क्या है क्वेश्चन, एक बार सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। व्यक्ति ए तथा बी अलग अलग किसी कार्य को 20 तथा 30 दिनों में पूरा कर सकते हैं, दोनों मिलकर उसी कार्य को कितने दिनों में समाप्त करेंगे। तो देखिए सबसे जो आसान तरीका होता है दोस्तों होता है एलसीएम मेथड। हाँ, तो हम आप लोगों को Time And Work, ध्यान दीजिएगा, एलसीएम मेथड से बताएंगे, बहुत आसान होता है और सभी प्रश्न सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। हाँ, कुछ स्टूडेंट आंसर भी दे रहे हैं, तो ध्यान दीजिए कैसे सॉल्व करना है, जो नए स्टूडेंट हैं और जो पुराने स्टूडेंट हैं अच्छे से देखेंगे, तरीका सीखेंगे आप सभी स्टूडेंट। कितने व्यक्ति है दोस्तों, एक है ए और दूसरा है बी। कौन है दोस्तों, एक है ए, दूसरा है दोस्तों बी। ए कितने दिनों में दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, ए कितने दिनों में, 20 दिनों में, ध्यान दीजिए, ए 20 दिनों में और बी कितने दिनों में दोस्तों, 30 दिनों में। यहां पे क्वेश्चन पढ़िएगा एक बार, व्यक्ति ए तथा बी अलग अलग किसी कार्य को 20 तथा 30 दिनों में पूरा कर सकते हैं, दोनों मिलकर उसी कार्य को कितने दिनों में समाप्त करेंगे यानी पूरा करेंगे। तो आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, सिंपल तरीका है, आप 20 और 30 का एलसीएम निकालेंगे। किसका, 20 और 30 का एलसीएम निकालना आप सबको आता होगा, हाँ, एलसीएम निकालना आता होगा। एलसीएम कैसे निकालते हैं एक बार देख लीजिए, कुछ स्टूडेंट नए होंगे ध्यान देंगे। एलसीएम निकालना सीख लीजिएगा सेकंड वाले चैनल से भी, ठीक है। हाँ, तो दो से कटाएंगे, दो दहा में बीस और दो से ये तीस, पंद्रह बार में जाएगा, पंद्रह दूना के तीस। फिर ये दो से कटेगा, दो पच्चे बताइए दस, और दो से ये नहीं कटेगा पंद्रह। फिर देखिए तीन से आप काट सकते हैं, पांच नहीं कटेगा, लिख दीजिए तीन पच्चे पंद्रह। फिर क्या होगा दोस्तों, ये पांच से जाएगा, तो एक एक, ध्यान दीजिए। तो एलसीएम क्या होगा, ये होगा, यानी कि दो गुने दो गुने तीन गुने पांच, दो दूना चार तीन बारह पच्चे साठ। एलसीएम इसका क्या होगा, साठ। हाँ, यहाँ पे एलसीएम निकालना सिखा दे रहे हैं। एलसीएम ऐसे निकालते हैं, आगे नहीं बताएंगे। एलसीएम निकालने के लिए आप लोग सेकंड वाले चैनल जो Exam Finisher है यूट्यूब चैनल, उस पर आप लोग सीख लीजिएगा, वहां पे basic कॉन्सेप्ट क्लियर किए हैं। तो यहाँ पे एलसीएम क्या होगा, साठ हो जाएगा, यानी बीस और तीस का एलसीएम क्या होगा, साठ। यानी या जो साठ आया है दोस्तों, ये टोटल काम आ गया कि साठ यूनिट काम है, ठीक है, साठ यूनिट काम है। ये बीस दिन में कर रहा है तो एक दिन में कितना करेगा, साठ को बीस से भाग करेंगे, बीस तिहाई साठ, एक दिन में ये तीन यूनिट काम करेगा, तभी बीस दिन में क्या होगा, पूरा काम समाप्त कर लेगा। सीखिए, समझिए आप सभी स्टूडेंट। ये देखिए साठ दिन है ना टोटल काम, ठीक है, ये तीस दिन में कर रहा है तो तीस से भाग करिए, तीस दूना के साठ, एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा, दो यूनिट काम करेगा। सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करेंगे, तभी क्या होगा, ये तीस दिन में पूरा काम, तीस दूना साठ, तभी तो कह रहे हैं तीस दिन में पूरा काम कर ले रहे हैं, बीस दिन में पूरा काम कर रहे हैं, समझ में आ रहा है। तो दोनों अगर दोस्तों यहां पे कह रहा है दोनों मिलकर उसी कार्य को कितने दिनों में समाप्त करेंगे, तो ए प्लस बी क्या आएगा दोस्तों बताइएगा, ए प्लस बी क्या आएगा, ए एक दिन में दोस्तों तीन यूनिट और बी एक दिन में दो यूनिट, तो कितना काम करेंगे दोस्तों, एक दिन में पांच यूनिट काम करेंगे। दोनों मिलके एक दिन में कितना यूनिट काम करेंगे, पांच यूनिट काम करेंगे। टोटल काम क्या है दोस्तों, साठ यूनिट है और एक दिन में पांच यूनिट हो रहा है, तो कितने दिन में काम समाप्त होगा, साठ बटा पांच, तो पांच से साठ कटेगा, ध्यान दीजिएगा, पांच से साठ कटेगा, बारह पच्चीस साठ, कितने बार में दोस्तों, बारह, तो आंसर होगा दोस्तों बारह डेज, ट्वेल्व डेज आंसर हो जाएगा। हाँ, क्या आंसर होगा, बारह दिन। वेरी गुड, जितने भी स्टूडेंट का बारह दिन आंसर आ रहे हैं, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है और आप सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करेंगे। बारह दिन होगा। एलसीएम निकालने के लिए शॉर्ट ट्रिक भी हम आपको बता देंगे, कुछ नहीं करना है एलसीएम निकालने के लिए। दोनों में बड़ी संख्या क्या है, तीस, तो देखिए क्या तीस एलसीएम होगा, नहीं, बीस से नहीं कटेगा, तीस गुना के साठ, इसका दो गुना करेंगे, साठ बीस से कटेगा, हाँ, तो साठ एलसीएम। एलसीएम निकालने के लिए शॉर्ट ट्रिक है, डायरेक्ट आप बड़ी वाली संख्या लीजिए, देखिए क्या सब संख्याओं से कट रहा है, नहीं कट रहा है, फिर इसका दो गुना करिए, कट रहा है, हाँ कट रहा है, नहीं कट रहा है तो तीन गुना करिए, चार गुना करिए, ठीक है, जब सभी संख्याओं से कटने लगे वो एलसीएम हो जाएगा।
हाँ, लेकिन basic से पहले ये वाला तरीका सीख लीजिएगा, ठीक है। हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड। देखिए एक और तरीका बताते हैं, ये वाला तरीका तो उम्मीद करते हैं आप लोग सीख गए होंगे। जब कभी भी ऐसे क्वेश्चन आए ए और बी अलग अलग किसी काम को, ध्यान दीजिएगा, अलग अलग किसी काम को एक्स तथा वाई दिनों में, ध्यान दीजिएगा, एक्स तथा वाई दिनों में पूरा कर सकते हैं और बोले दोनों मिलकर कि उसी कार्य को कितने दिनों में समाप्त करेंगे। जब कभी भी ऐसे आए व्यक्ति ए तथा बी या व्यक्ति की जगह पे ए बी की जगह पे कोई नाम दे और अलग अलग बोले दोस्तों किसी कार्य को एक्स तथा वाई दिन, एक्स दिन एक्स की जगह पे कोई कितना हो दिन दे सकता है, वाई की जगह पे कितना हो दिन दे सकता है, और बोले दोनों मिलकर उसी कार्य को कितने दिनों में पूरा करेंगे, तो ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, इसके लिए एक फॉर्मूला है एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई। ये शॉर्ट ट्रिक है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ये क्या है दोस्तों, ये शॉर्ट ट्रिक है। हाँ ये ट्रिक है, शॉर्ट ट्रिक है, बहुत ही आसान ट्रिक है। या आप इसको लिख सकते हैं सेकंड मेथड, इसको आप क्या लिख सकते हैं, सेकंड मेथड, ठीक है, एम टू लिख लीजिए, सेकंड मेथड, ठीक है। ध्यान दीजिए एक्स वाई, एक्स की जगह क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए, एक्स बराबर बीस है और वाई बराबर क्या है दोस्तों, तीस है। तो यहां पे रखेंगे बीस गुने तीस बटा में बीस प्लस तीस, तो होगा क्या दोस्तों, बीस गुने तीस बटा के बीस तीस क्या हो जाएगा पचास, जीरो से जीरो कैंसिल, पांच चौको बीस, चार तिहाई बारह। हाँ बहुत अच्छे, एकदम सही। हाँ बारह दिन हो जाएगा। देखिए नोट करके लिखिएगा, ए तथा बी यानी कोई भी व्यक्ति ले लीजिए, ए तथा बी की जगह पे कोई व्यक्ति राम श्याम कुछ भी हो सकता है, ठीक है, हाँ कोई भी नाम हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, ए तथा बी अलग अलग किसी कार्य को एक्स तथा वाई दिन में करते हैं तो दोनों मिलकर उस कार्य को एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई दिन में पूरा करेंगे। ये नोट डाल के लिखिएगा दोस्तों, ए तथा बी किसी कार्य को, ध्यान दीजिएगा, ए तथा बी किसी कार्य को अलग अलग x तथा y दिन में पूरा करते हैं तो दोनों मिलके उस कार्य को एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई दिन में पूरा करेंगे। नोट डाल के लिख लीजिएगा। हाँ तो ये तरीका अपनाइए, सिंपल है, तुरंत आंसर आएगा, ठीक है। यहां पे आ गया बारह दिन, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे होंगे। इसमें आप लोगों को पेन उठाने की जरूरत नहीं है, एलसीएम निकालने की भी जरूरत नहीं है। हाँ, और केवल ये दो लोगों के लिए लगाएंगे, तीन चार पांच लोगों के लिए नहीं, तीन चार पांच लोगों के लिए हम एलसीएम वाला मेथड लगाएंगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। फॉर्मूला एक बार और लिख देते हैं, ध्यान दीजिएगा। एक्स वाई बटा एक्स प्लस एक्स प्लस क्या होगा दोस्तों, एक्स प्लस वाई, ठीक है। तो 20 गुने 30 बटा 20 30 50, ठीक है। जीरो से जीरो कैंसिल, पांच चौको बीस, चार तीन बारह, डायरेक्ट आंसर आएगा बारह दिन में पूरा करेंगे, ठीक है। हाँ डायरेक्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे बहुत अच्छे तरीके से।
चलिए ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन देखिए तो सभी स्टूडेंट अच्छे से देखने का प्रयास करेंगे, समझने का प्रयास करेंगे, आंसर भी देंगे। रमेश किसी कार्य को 10 दिन में व सुरेश उसी काम को 15 दिनों में पूरा करता है, दोनों मिलकर काम को कितने दिन में पूरा कर लेंगे? हाँ, इसका आंसर दीजिए। हाँ, सभी स्टूडेंट इधर ध्यान देंगे, सभी स्टूडेंट इधर ध्यान देंगे क्वेश्चन की तरफ। रमेश किसी कार्य को 10 दिन में व सुरेश उसी काम को 15 दिनों में पूरा करता है, दोनों मिलकर काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे? रमेश है दोस्तों, आर से प्रदर्शित कर दे रहे हैं, कितने दिन में दोस्तों? 10 दिन में। और कौन है दोस्तों? सुरेश है, इसको एस से प्रदर्शित कर दे रहे हैं, ये कितने दिनों में? 15 दिनों में। तो क्या करेंगे, 15 और 10 का एलसीएम, तो 15 तो होगा नहीं क्योंकि 10 से कटेगा नहीं, 15 दूना के 30, 10 से कटेगा हाँ, तो एलसीएम हो जाएगा 30, ठीक है। हाँ, एलसीएम तो क्या हो जाएगा 30, ठीक है। ध्यान दीजिए, जब 30 एलसीएम हो गया यानी टोटल काम आ गया 30 यूनिट है। ये 10 दिन में कर रहे हैं तो एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा, 10 से भाग करेंगे तो 10 तिहाई 30, एक दिन में ये 3 यूनिट काम करेगा, तभी 10 दिन में पूरा काम हो जाएगा। ध्यान दीजिए, 10 तिहाई 30, ये ध्यान दीजिएगा, 15 दिन में पूरा काम कर रहे हैं, 30 यूनिट है, 15 दुना के 30, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, 15 दुना के 30, 30 को 15 से, यानी ये एक दिन में 2 यूनिट काम करेगा, तभी 15 दिन में पूरा काम कर लेगा। यहां तक तो आप सभी स्टूडेंट समझ गए, ध्यान दीजिएगा। तो देख देखिए यहां पे कह रहा है, क्वेश्चन में क्या कह रहा है, दोनों मिलकर काम को कितने दिन में पूरा करेंगे, यानी कि कौन है, रमेश प्लस सुरेश। ध्यान दीजिएगा कितना है दोस्तों, एक दिन में ये 3 यूनिट और एक दिन में ये 2 यूनिट, ठीक है। तो 3 और 2 जोड़ेंगे तो 5 यूनिट एक दिन में काम कर रहे हैं, और टोटल काम क्या है दोस्तों, 30 यूनिट है। तो कुछ नहीं करना है, ध्यान दीजिए, दोनों मिलके कितने दिन में करेंगे, 30 यूनिट काम है, दोनों एक दिन में 5 यूनिट काम कर रहे हैं, तो 5 छक्के 30। आंसर क्या होगा दोस्तों, हाँ 6 डेज, 6 दिन आंसर होगा। हाँ, जितने भी स्टूडेंट का 6 दिन आंसर आ रहे हैं, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। एलसीएम वाला मेथड सीखिए सभी स्टूडेंट, एलसीएम वाला मेथड बहुत आसान होता है, अच्छे से सीखिए आप लोग, समझने का प्रयास करिए एलसीएम वाला मेथड, ठीक है। हाँ एकदम सही, वेरी गुड, सभी स्टूडेंट का आंसर आया। हाँ एकदम सही, एकदम सही, बहुत अच्छे। हाँ अभी हम इसके लिए शॉर्ट ट्रिक भी बता रहे हैं, ध्यान दीजिए, शॉर्ट ट्रिक भी बता रहे हैं, सेकंड मेथड बताएंगे, शॉर्ट ट्रिक बताएंगे, ठीक है। हाँ शॉर्ट ट्रिक क्या है, एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई। अभी हम आप लोगों को बताएं शॉर्ट ट्रिक क्या है, एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई, ठीक है। हाँ ध्यान दीजिए, उम्मीद करते हैं ये आपको मेथड 1 समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए मेथड 2 देखिए, या बोल लीजिए शॉर्ट ट्रिक, ठीक है। मेथड 2 क्या है दोस्तों, एक्स वाई बटा में एक्स प्लस वाई, ठीक है।
रमेश किसी कार्य को एक्स दिन में, सुरेश किसी काम को वाई दिनों में पूरा करता है, तो दोनों मिलकर काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे? एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई दिन में। तो इसके लिए क्या करेंगे, ज्यादा कुछ नहीं करना है। एक्स की जगह पे क्या है दोस्तों 10, वाई की जगह क्या है 15, ध्यान दीजिएगा, और बटा में 10 प्लस 15 कर दे तो क्या हो जाएगा बताइए सभी स्टूडेंट, 10 प्लस 15 क्या हो जाएगा, 25 हो जाएगा। डायरेक्ट लिखते हैं, हाँ यहाँ पे तो समझ रहे होंगे, कुछ स्टूडेंट नहीं समझ रहे होंगे तो समझने का प्रयास करिए। 10 प्लस 15, ठीक है, हाँ तो ये क्या हो जाएगा, 10 गुने 15 बटा 10 प्लस 15 क्या होगा 25, तो पांच पच्चे पच्चीस, पांच तिहाई पंद्रह, पांच दूना के दस, दो तिहाई छह, हाँ छह दिन आंसर हो जाएगा। डायरेक्ट आंसर दे सकते हैं इससे, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट नोट करके लिखिएगा। हाँ ध्यान दीजिए, नोट करके आप यहाँ पे लिख सकते हैं, कोई व्यक्ति ए या कोई व्यक्ति बी, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, कोई व्यक्ति ए किसी काम को एक्स दिनों में करता है और व्यक्ति, ध्यान दीजिए, व्यक्ति ए की जगह पे मान लेंगे रमेश है, ध्यान दीजिएगा, और व्यक्ति बी की जगह पे क्या है दोस्तों, सुरेश है। हाँ, व्यक्ति ए किसी काम को एक्स दिन में, व्यक्ति बी किसी काम को उसी काम को वाई दिनों में पूरा कर सकते हैं, ठीक है, तो दोनों मिलकर उस काम को एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई दिन में पूरा करेंगे। हाँ बहुत अच्छे, एकदम सही, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। हाँ इससे क्या होगा, डायरेक्ट आंसर आएगा। इससे क्या होगा, डायरेक्ट आंसर आएगा। एलसीएम वाला मेथड सीख रहे हैं, साथ में ये वाला भी मेथड सीखिए, ठीक है। हाँ डायरेक्ट इससे आंसर आएगा, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। करना क्या है, कुछ नहीं करना है, दस दिन में और पंद्रह दिन में करते हैं, दोनों कितने दिन में करेंगे, दस गुने पंद्रह बटा दस प्लस पंद्रह पच्चीस, ठीक है, पांच पच्चे पच्चीस, पांच तिहाई पंद्रह, पांच दुना के दस, दो तिहाई छह, छह दिन आंसर आ जाएगा, डायरेक्ट आंसर आएगा, कुछ भी नहीं करना है। पंद्रह दहा में डेढ़ सौ, पंद्रह दस पच्चीस, छह के डेढ़ सौ, छह डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। बहुत अच्छे, वेरी गुड, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा। हाँ क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए तो सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, तीसरा काफी इंपॉर्टेंट है। ए अकेले किसी कार्य को साठ दिनों में कर पाता है, परंतु ओ बी की सहायता से वो उस कार्य को तीस दिनों में ही समाप्त कर देता है। ज्ञात कीजिए बी अकेले उस कार्य को कितने दिनों में पूरा करेगा। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करेंगे, प्रश्न को अच्छे से समझेंगे तभी समझ में आएगा। क्या बोल रहा है, ध्यान दीजिए, प्रश्न में बोल रहे हैं ए अकेले किसी कार्य को साठ दिनों में कर पाता है, परंतु बी की सहायता से वो उस कार्य को तीस दिनों में ही समाप्त कर देता है। ज्ञात कीजिए बी अकेले उस कार्य को कितने दिनों में पूरा करेगा।
ध्यान दीजिए, कुछ नहीं है। ए अकेले किसी कार्य को कितने दिनों में, ध्यान दीजिएगा, साठ दिनों में, परंतु बी की सहायता से, मतलब ए प्लस, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, ए प्लस बी, ध्यान दीजिए, दो लोग मिल रहे हैं, यहां पे थोड़ा सा समझिएगा क्या लिखा है, परंतु बी की सहायता से, मतलब ए प्लस बी दोनों मिल के काम को कितने दिन में कर लेते हैं, तीस दिनों में कर लेते हैं। कितने दिनों में? तीस दिनों में कर लेते हैं। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, नोट करिएगा, समझने का प्रयास करिएगा। तीस दिनों में कर लेते हैं। क्या बोल रहा है, ज्ञात कीजिए बी अकेला उस कार्य को कितने दिनों में करेगा। बी पूछ रहा है कितने दिनों में करेगा, ये पूछ रहा है। ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, साठ और तीस का एलसीएम, सबसे बड़े संख्या साठ, क्या तीस से कटेगा? हाँ कट जाएगा, तीस गुना के साठ, यानी एलसीएम क्या हो जाएगा, साठ तीस का एलसीएम हो जाएगा साठ। ठीक है, हाँ समझने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करिए। तो अब देखिए साठ से साठ में भाग करेंगे एक, यानी ए एक दिन में कितना यूनिट काम कर रहा है, एक यूनिट काम कर रहा है। और ए प्लस बी दोनों मिलके क्या कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, तीस दिन में कर रहे हैं, साठ यूनिट है तो तीस दूना के साठ, समझ रहे हैं। ए प्लस बी दोनों मिलके एक दिन में कितना काम कर रहे हैं, दो यूनिट काम कर रहे हैं। ध्यान दीजिएगा, ये कितने दिन में, एक यूनिट। ठीक है, हाँ समझने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करिए, अच्छे से समझने का प्रयास करिए। तो ध्यान दीजिए, पूछ क्या रहा है बी, तो ए प्लस बी में से दोस्तों अगर हम ए प्लस बी में से ए घटा दे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, बी आएगा, यही आएगा ना। ध्यान दीजिए यहां पे समझिए, ए प्लस बी में से ए घटाएंगे तो क्या आएगा, बी आएगा। ठीक है, समझिएगा, बी बराबर क्या होगा दोस्तों, ए प्लस बी माइनस क्या होगा, A plus B minus A. ठीक है, तो A plus B minus A मतलब बी बराबर क्या हो जाएगा, समझने का प्रयास करिएगा सभी स्टूडेंट। हाँ, तो यहां पे आप ऐसे ना समझिए, काटने के बाद कंफ्यूज हो रहे होंगे। ए प्लस बी में से क्या करेंगे सभी स्टूडेंट समझिए, क्या घटाएंगे, ए घटाएंगे। तो ए प्लस बी एक दिन में कितना यूनिट काम कर रहे हैं, दो यूनिट। ए कितना यूनिट काम कर रहा है दोस्तों, एक यूनिट। तो क्या आएगा, बी का एक दिन का काम हो जाएगा एक यूनिट। बी का काम क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, बी का काम क्या होगा एक दिन में एक यूनिट। अच्छे से समझने का प्रयास करें सभी स्टूडेंट, ठीक है। तो पूरा काम क्या बोल रहा है, ध्यान दीजिए, बी अकेला पूरा काम, पूरा काम क्या है साठ, और एक दिन में कितना यूनिट काम कर रहा है एक, तो समय कितना लेगा साठ दिन। समय कितना लेगा साठ दिन। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखें, समझने का प्रयास करें। आंसर क्या होगा, साठ दिन होगा। बहुत अच्छे, वेरी गुड। यहां पे समझिए ए प्लस बी तीस दिन में कर रहे हैं, तो एक दिन में दो यूनिट, दो में से एक काम करेंगे साठ, तो जो बी है दोस्तों अकेले कितने दिन में करेगा, साठ दिन में करेगा।
बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ, अभी इसके लिए भी शॉर्ट ट्रिक बता रहे हैं, इसके लिए भी शॉर्ट ट्रिक बता रहे हैं, ठीक है। यहां पे समझिए, हाँ समझिए, एलसीएम वाला मेथड आप लोग सीखिए, एलसीएम वाला मेथड सीखिए। ये दो लोग हैं, दो लोगों में से ए एक लोग का घटाएंगे तो एक ही का बचेगा ना, ए प्लस बी में से ए घटाएंगे तो बी का ही तो बचेगा ना। हाँ, तो कितने दिन में करेगा, एक दिन में एक यूनिट काम कर रहे हैं तो साठ यूनिट काम करने के लिए कितना दिन लेगा, साठ दिन। आंसर होगा सिक्सटी डेज। बहुत अच्छे, वेरी गुड। ध्यान दीजिए, इसके लिए शॉर्ट ट्रिक है, ध्यान दीजिए एक और शॉर्ट ट्रिक है इसके लिए भी। प्रश्न को पहले समझिएगा, प्रश्न कभी भी इस टाइप का है, ए अकेले किसी काम को एक्स दिन में और कर पाता है, परंतु बी की सहायता से, बी की सहायता से मतलब ए प्लस बी, ध्यान दीजिएगा ए प्लस बी, बी की सहायता से मतलब ए प्लस बी, उसी काम को वाई दिनों में समाप्त कर देता है। ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिए, ज्ञात कीजिए बी अकेला। जब कभी भी दोस्तों क्वेश्चन में इस टाइप का हो, एक आदमी का दिया हो एक जगह काम इतने दिन में करता है, फिर दो आदमी का दिया हो दो आदमी मिलके इतने दिन में करते हैं, और फिर दूसरे वाले का पूछे कितने दिन में अकेले करेगा, तो इसके लिए ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। एक्स वाई बटा एक्स डिफरेंस वाई या एक्स माइनस वाई, हाँ डिफरेंस है, ये अंतर है, दोनों का अंतर, ये शॉर्ट ट्रिक है, कुछ नहीं करना है, ध्यान दीजिएगा। कितने दिन में है एक्स की जगह पे, ध्यान दीजिए एक्स की जगह पे क्या है दोस्तों तीस, और वाई की जगह, एक्स की जगह पे क्या है, एक्स की जगह पे है साठ और वाई की जगह पे दोस्तों क्या है बताइएगा, तीस है, ठीक है। तो यहां पे क्या करेंगे, ध्यान दीजिए, यहां पे आप क्या करेंगे बताइए सभी स्टूडेंट, तीस गुण साठ गुने तीस, ध्यान दीजिए साठ गुने तीस और बटा में साठ माइनस तीस, क्या होगा, साठ माइनस तीस, तो क्या होगा ध्यान दीजिएगा, साठ गुने तीस बटा का तीस, तीस से तीस कट जाएगा, आंसर होगा सिक्सटी डेज। हाँ ये ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, एकदम सही। एक्स वाई बटा एक्स माइनस वाई, ये शॉर्ट ट्रिक आप लगा सकते हैं। कब, जब एक आदमी का काम दिया हो, फिर दो आदमी मिल के कर रहे हो और फिर दूसरे का पूछे अकेले कितने दिन में करेगा। हाँ इस सिचुएशन में क्या करेंगे, एक्स वाई बटा एक्स माइनस वाई या एक्स डिफरेंस वाई बोल सकते हैं, ठीक है। हाँ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, एकदम सही, एकदम सही, सभी स्टूडेंट सही है, उम्मीद करते हैं समझ रहे हैं, अच्छी बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, question number four. Question number four देखिए तो दीपक किसी काम को नौ दिन में कर सकता है, दीपक व प्रदीप मिलकर उसी काम को छह दिन में कर सकते हैं, प्रदीप अकेले काम को कितने समय में कर लेगा? ध्यान दीजिए, दीपक किसी काम को नौ दिन में कर सकता है और दीपक और प्रदीप मिलकर उसी काम को छह दिन में कर लेते हैं। प्रदीप, ध्यान दीजिएगा, प्रदीप अकेले काम को कितने दिन में कर लेगा? इसका आंसर आप लोग दीजिए। तो सेम पीछे वाला क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, पीछे वाला क्वेश्चन है, प्रश्न में कुछ नहीं है। दीपक किसी काम को, ध्यान दीजिएगा, दीपक किसी काम को कितने दिन में? नौ दिन में। और दीपक और प्रदीप यानी कि डी प्लस पी, ठीक है, कितने दिन में? दीपक और प्रदीप कितने दिन में बताइएगा सभी स्टूडेंट, मिलकर उसी काम को कितने दिन में? छह दिनों में कर लेते हैं। बोल रहा है क्या, ध्यान दीजिएगा, बोल रहा है क्या, प्रदीप अकेले, क्या बोल रहा है दोस्तों, प्रदीप अकेले उस काम को कितने दिन में करेगा, यही तो पूछ रहा है। कुछ नहीं करना है, नौ और छह का एलसीएम क्या होगा? नौ होगा नहीं क्योंकि छह से कटेगा नहीं, नौ दूना के अठारह, छह से कटेगा, हाँ तो क्या हो जाएगा, अठारह एलसीएम हो जाएगा। तो नौ दूना के अठारह, छह तिरी अठारह, यानी कि टोटल काम क्या है, एलसीएम जो आया अठारह यूनिट काम है। ये ये नौ दिन में कर रहे हैं तो एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा बताइए, सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए। ये एक दिन में दो यूनिट काम करेगा, नौ दूना का अठारह, तभी नौ दिन में पूरा काम कर लेगा अठारह यूनिट। ये दोस्तों एक दिन में कितने यूनिट दोनों मिलकर काम करेंगे, तीन यूनिट, तभी तीन छह के अठारह, छह दिन में पूरा कर लेंगे। समझ में आ रहा है, अच्छी बात है, ध्यान दीजिए। तो क्या पूछ रहा है दोस्तों, पूछ रहा है प्रदीप, ध्यान दीजिए, बोल रहा है प्रदीप, तो प्रदीप के लिए क्या होगा, ये दो मिलके दोस्तों तीन दिन में कर रहे हैं, ये अकेले दो दिन में कर रहा है। ध्यान दीजिएगा, एक दिन का काम है, यहाँ पे दोनों नहीं, यहां समझिए, यहां दो मिलके एक दिन में कितना यूनिट, तीन यूनिट, और ये अकेले एक दिन में कितना यूनिट, दो यूनिट। तो तीन में से दो घटाएंगे तो बचेगा क्या, दीपक और प्रदीप में से दीपक को घटाएंगे प्रदीप ही बचेगा। तो प्रदीप दोस्तों एक दिन में कितना यूनिट काम कर रहा है, ध्यान दीजिए, एक यूनिट काम कर रहा है, क्योंकि तीन में से क्या करेंगे, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए, यहीं पे तो समझना है। क्या पूछ रहा है, प्रदीप बराबर पूछ रहा है ना, तो प्रदीप के लिए क्या होगा, दीपक प्लस प्रदीप माइनस, ध्यान दीजिएगा, हाँ माइनस दीपक, ठीक है, तो ये दीपक दीपक कट जाएंगे, ठीक है, समझ रहे हैं, हाँ। तो यहाँ पे दीपक और प्रदीप की जगह क्या है दोस्तों, तीन यूनिट, ध्यान दीजिए, और क्या है दोस्तों, प्रदीप का और दीपक का क्या है दोस्तों, एक दिन में दो यूनिट, ठीक है, तो तीन माइनस दो क्या होगा, एक। प्रदीप एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा, एक यूनिट। टोटल काम क्या है दोस्तों, अठारह यूनिट है, तो अठारह बटा एक, एक दिन में एक यूनिट काम कर रहे हैं तो अठारह यूनिट काम करने में कितना लेगा, अठारह बटा एक, यानी आंसर क्या होगा, अठारह दिन। अठारह दिन आंसर हो जाएगा। जितने भी स्टूडेंट का अठारह दिन आंसर आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, समझने का प्रयास करिए, बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं। हाँ अभी शॉर्ट ट्रिक भी बताएंगे, पहले ये वाला तरीका सीखिए, एलसीएम वाला तरीका सीखिए। एलसीएम वाला तरीका आसान होता है प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए। हाँ समझ आ रहा है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, समझ में आ रहा है तो अच्छी बात है, ठीक है। हाँ चलिए हाँ ध्यान दीजिए, तो क्या होगा, प्रदीप कितने दिन में करेगा अकेले? 18 दिन, ठीक है। ध्यान दीजिए, इसको भी आप शॉर्ट ट्रिक से कर सकते हैं। ध्यान दीजिए, जब कभी भी दिया हो दोस्तों, कोई व्यक्ति ए किसी काम को एक्स दिन में कर सकता है और एक्स प्लस वाई, ध्यान दीजिएगा, एक्स और वाई, ध्यान दीजिए, ये ए है, समझिएगा, कोई व्यक्ति ए, ए की जगह पे कोई नाम हो सकता है, और फिर आगे कहे दोस्तों ए व बी, ए प्लस बी दोनों मिलके किसी काम को वाई दिन में पूरा कर सकते हैं, और पूछे कि दोस्तों ध्यान दीजिए, पूछे कि बी अकेले कितने दिन में काम को पूरा करेगा, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, ज्यादा कुछ नहीं है यहाँ पे। हाँ क्या करना है दोस्तों बताइए, तो एक्स वाई, ध्यान दीजिए, एक्स वाई का मतलब एक्स गुने वाई होता है, एक्स वाई बटा एक्स माइनस वाई या एक्स डिफरेंस वाई कह सकते हैं, अंतर होता है, ठीक है। तो कुछ नहीं करना है, ध्यान दीजिए, एक्स की जगह पे 9 है, वाई की जगह 6 है, और बटा में 9 और 6 का अंतर क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, 9 और 6 का अंतर, एक्स माइनस वाई की जगह पे 9 माइनस 6, तो क्या होगा दोस्तों, 9 गुने 6 और 9 में से 6 घटाएंगे 3, 3 दुना के 6, 9 दुना के 18, आंसर क्या आएगा दोस्तों, 18 दिन। हाँ आंसर क्या होगा, 18 दिन। बहुत अच्छे, वेरी गुड, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे, ठीक है। जब कभी भी ऐसे आए कि कोई व्यक्ति ए इतने दिन में करता है और ए और बी यानी दो व्यक्ति मिलकर इतने दिन में कर लेते हैं, तो बी कितने दिन में अकेले काम को करेगा, तो इस दशा में क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, नोट करके लिखिएगा, कभी ध्यान दीजिए, नोट करके लिखिएगा, कोई व्यक्ति ए किसी काम को एक्स दिन में करता है और व्यक्ति ए और बी मिलकर उसी काम को वाई दिन में करते हैं, तो ध्यान दीजिएगा बी, सभी स्टूडेंट नोट कर लीजिएगा, तो बी उस काम को कितने दिन में करेगा, एक्स वाई बटा एक्स डिफरेंस वाई या एक्स माइनस वाई दिन में करेगा, ठीक है। हाँ तो ये हो जाएगा 18 दिन। बहुत अच्छे, वेरी गुड, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। हाँ एकदम सही, वेरी गुड, समझ गए, अच्छी बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, धीरे धीरे आपकी लेवल बढ़ेगी, समझते हुए चलिए, सीखते हुए चलिए, लेवल धीरे धीरे बढ़ेगा। हाँ ये क्वेश्चन देखिए तो काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। पांचवा क्वेश्चन क्या है दोस्तों, सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे। पांचवा क्वेश्चन क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से सभी स्टूडेंट देखेंगे। क्वेश्चन है, व्यक्ति ए किसी कार्य के तीन बटा चार भाग को साठ दिनों में तथा बी उसी कार्य के दो बटा पांच भाग को बीस दिनों में पूरा करते हैं, दोनों मिलकर उस कार्य को कितने दिनों में समाप्त करेंगे। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, समझने का प्रयास करेंगे। क्या बोल रहे हैं, व्यक्ति ए किसी कार्य के तीन बटा चार भाग को, ध्यान दीजिएगा, तीन बटा चार भाग कार्य को साठ दिनों में और बी उसी कार्य के दो बटा पांच भाग भाग कार्य को बीस दिनों में पूरा करता है। दोनों मिलकर, ध्यान दीजिए, दोनों मिलकर उस कार्य को कितने दिनों में समाप्त करेंगे। सभी स्टूडेंट आंसर दे इसका, देखते हैं कितने स्टूडेंट आंसर देते हैं।
हाँ ध्यान दीजिए, ज्यादा कुछ नहीं करना है, समझने का प्रयास करिए। ए किसी कार्य के तीन बटा भाग कार्य को ध्यान दीजिए, ए किसी कार्य के ध्यान दीजिए, ए दोस्तों क्या है समझने का प्रयास करिए। तीन बटा चार भाग को, तीन बटा चार भाग को कितने दिन में करता है दोस्तों? साठ दिन में। और बी दोस्तों ध्यान दीजिएगा, बी दो बटा पांच भाग कार्य को कितने दिन में करता है दोस्तों बताइए सभी स्टूडेंट, समझने का प्रयास करेंगे तभी समझ में आएगा। दो बटा पांच भाग को बीस दिनों में, ठीक है। ये तीन बटा चार का मतलब क्या होता है ध्यान दीजिए, हाँ या आप ऐसे समझिए, तीन बटा चार को साठ दिन में कर रहे हैं तो पूरा काम कितने दिन में करेगा? साठ गुने चार बटा तीन। साठ गुने चार बटा तीन का मतलब क्या हो जाएगा? तीन से कटेगा, बीस चौक अस्सी, पूरा काम ये अस्सी दिन में करेगा। और ये दोस्तों ध्यान दीजिएगा, दो बटा पांच भाग को बीस दिन में कर रहे हैं तो पूरा काम के लिए बीस गुने, समझने का प्रयास करिए, बीस गुने पांच बटा दो, तो दो से ये कट जाएगा, दस पच्चे पचास, पचास दिन में। या आप समझ सकते हैं ऐसे, ऐसे समझिए, तीन बटा चार भाग को कितने दिन में कर रहा है, सभी स्टूडेंट समझेंगे साठ, यानी चार भाग में तीन भाग साठ दिन में, यानी कि तीन भाग दोस्तों साठ दिन में कर रहा है तो एक भाग कितने दिन में करेगा? बीस दिन में। और चार भाग मतलब पूरा काम होगा, तो पूरा काम बीस चौको अस्सी, समझ रहे हैं ना, ये अस्सी दिन आया। इसी को क्या करते हैं, तीन बटा चार है, बराबर को उधर जाएगा, पलट जाएगा, चार बटा तीन हो जाएगा, ठीक है। हाँ समझने का प्रयास करिए तभी समझ में आएगा। और ये तो आपका ए का हो गया, बी का क्या है दोस्तों, दो बटा पांच, दो बटा पांच का मतलब दो भाग, पांच भाग में दो भाग कितने दिन में कर रहा है, बीस दिन में कर रहा है, तो एक भाग कितने दिन में करेगा, दस भाग में, पांच भाग मतलब टोटल काम कितने दिन में, पचास दिन में। समझ रहे हैं, ऐसे भी आप सोच सकते हैं, समझ सकते हैं। हाँ सभी स्टूडेंट समझिए, अच्छे से समझने का प्रयास करिए तभी समझ में आएगा, ठीक है। ये 80 दिन में कर रहा है, ये 50 दिन में। क्या बोल रहा है दोस्तों, दोनों मिलकर उस कार्य को कितने दिनों में समाप्त करेंगे, एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई लगा सकते हैं यहाँ पे, या 80 और 50 का एलसीएम लेके, ठीक है। तो एलसीएम नहीं लेना है, दोनों मिलके कितने दिन में करेंगे, एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, तो 80 गुने पचास बटा के 80 और 50, 80 और 50 जोड़ेंगे तो क्या होगा बताइएगा, 80 और 50 130 होगा, जीरो से जीरो कैंसिल, आठ पच्चे चालीस, ध्यान दीजिए चार सौ बटा तेरह, चार सौ बटा तेरह दिन। वेरी गुड, बहुत अच्छे, हाँ बहुत अच्छे, एकदम सही। चार सौ बटा तेरह को सही बटा के रूप में भी लिख सकते हैं, चार सौ बटा तेरह को सही बटा में के रूप में भी लिख सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये तो आप समझ गए होंगे।
हाँ ये तो समझ गए होंगे, ध्यान दीजिएगा। अब देखिए हम आपको बता रहे हैं 400 बटा तेरह का मतलब क्या होता है, 400 को 13 से भाग करना, तो तेरह तिया उनतालीस, तीस बार में काट दीजिए, 390 हो जाएगा और ये 10 हो जाएगा। हाँ समझने का प्रयास करेंगे अच्छे से तभी समझ में आएगा, ठीक है। हाँ समझिए तो क्या हो जाएगा, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, 30 सही दस बटा तेरह। हाँ समझने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करें तभी समझ में आएगा, ऐसे नहीं आएगा। 30 सही दस बटा तेरह, ये भी आंसर आ रहा होगा, या चार सौ बटा तेरह आंसर आ रहा है तब भी सही है, ठीक है। हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छे। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे, अच्छे से समझ रहे होंगे। अस्सी पचास कैसे आया ये भी समझ रहे होंगे, बहुत अच्छे, एकदम सही। जितने भी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है, हाँ आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। हाँ पॉइंट में नहीं लाना है, सही बटा के रूप में लिख लीजिए या ऐसे लिख लीजिए। हाँ ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट यहाँ पे, हाँ एकदम सही, सभी स्टूडेंट सही है। जितने भी स्टूडेंट का 30 सही दस बटा तेरह आ रहा है या चार सौ बटा तेरह तक ही रहे हैं, आप सभी स्टूडेंट सही है, बहुत अच्छे। हाँ 30 सही दस बटा तेरह, वेरी गुड, बहुत अच्छे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे होंगे। कुछ नहीं किया जाता है पूरा काम निकालने के लिए, ध्यान दीजिएगा। तीन बटा चार, ध्यान दीजिएगा, बस समझिएगा इसके लिए। ए तीन बटा चार है ना, तीन बटा चार काम कितने दिन में, साठ दिन में, ध्यान दीजिए। तो पूरा काम के लिए क्या करेंगे, साठ गुने चार बटा तीन कर दीजिए, तो तीन बीस बीस चौको अस्सी, पूरा काम क्या होगा, अस्सी दिन। या आप समझ सकते हैं तीन बटा चार का मतलब पूरा काम चार है, इसमें से तीन काम साठ दिन में हो रहा है, ठीक है। हाँ तो चार काम कितने दिन में होगा, अस्सी दिन में होगा, ठीक है। आप सभी से स्टूडेंट ऐसे भी समझ सकते हैं, ठीक है। हाँ बहुत अच्छे, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। दोस्तों उम्मीद करते हैं आज की क्लास आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा होगा, सारे क्वेश्चन बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। किसी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट है तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, उस क्वेश्चन को दोबारा हम समझा देंगे। वैसे यहाँ पे आप लोगों को डाउट एक भी परसेंट की नहीं होनी चाहिए, क्योंकि सारी चीजें हम एकदम basic से जीरो लेवल से चैप्टर बाय चैप्टर क्लियर करते हुए चल रहे हैं। बस आप लोगों को तैयारी करना है, मन लगा के पढ़ना है। और साथ ही साथ अगर आप किसी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आप लोगों को बता दें, एग्जाम की संपूर्ण तैयारी हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए कराई जा रही है SSC MAKER के ऐप पे। तो आप सभी लोग SSC MAKER का ऐप Download कर लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट बॉक्स में भी है। हम आपको बता दें, अगर आप SSC CGL 2022 एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आरंभ बैच चल रहा है, SSC GD 2022 के लिए फौजी बैच चल रहा है, SSC CHSL 2022 के लिए आपके लिए चल रहा है श्योर सिलेक्शन बैच, SSC MTS 2022 के लिए भी श्योर सिलेक्शन बैच चल रहा है। तो इन सभी एग्जाम की तैयारी या अन्य किसी अन्य एग्जाम की भी आप तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी SSC MAKER ऐप पे क्लासेस चल रही हैं। और सभी की सभी जो भी क्लासेस होती है SSC MAKER के ऐप पे वो जीरो लेवल से, basic से और चैप्टर बाय चैप्टर चल रही है और कम फी में आप लोगों को बेहतर कंटेंट दिया जा रहा है जिसे आप पढ़ के हंड्रेड परसेंट अपना सिलेक्शन सुनिश्चित कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ Maths पढ़ना चाहते हैं तो Maths के लिए भी क्लासेस एकदम basic से चली हुई है। यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए क्लासेस चली हुई है स्पेशल बैच, जिसमें आपकी यूपी पुलिस कांस्टेबल की सभी आपकी जो सिलेबस में सब्जेक्ट है पूरा बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर किया गया है। और हम आपको बता दें, अगर आप कंप्लीट मैथ और रीजनिंग की कोर्स लेना चाहते हैं तो वो भी चला हुआ है SSC MAKER के ऐप पे। और हम आपको बता दें, SSC MAKER का आप सभी लोग एग्जाम प्रिपरेशन जो ऐप है इसको आप सभी लोग क्या करेंगे, पहले तो आप लोग Download कर लेंगे, ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए मोबाइल में और इससे जुड़ जाइए। और आगामी किसी भी एग्जाम की आप तैयारी करेंगे तो आप एक बार ऐप पे विजिट करेंगे, देखेंगे उन सभी एग्जाम की बहुत ही शानदार तरीके से और जबरदस्त टीम के साथ आपकी तैयारी कराई जा रही है। तो आप लोग क्या करें, अभी SSC MAKER का ऐप Download कर लीजिए, जुड़ जाइए और मन लगा के तैयारी करिए और अपना सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट सुनिश्चित करिए। Thank you.